Good evening everybody, welcome to the class. आज क्लास शुरू होने से पहले एक दो मैं बेसिक चीज़ें बताना चाहूँगी कि जो वर्टिब्रेट्स होते हैं, वर्टिब्रेट्स का डिसेक्शन हम जब करते हैं तो उसकी जो वेंट्रल साइड होती है वो आगे की तरफ होती है, यानी कि वर्टिब्रल कॉलम पीछे की तरफ होती है। इसीलिए जो उनका राइट होता है वो हमारा लेफ्ट होता है और जो उनका लेफ्ट होता है वो हमारा राइट होता है वर्टिब्रेट्स के केस में। इनवर्टिब्रेट्स के केस में क्या होता है कि हम जब डिसेक्शन करते हैं तो उनकी डॉर्सल साइड ऊपर होती है। जैसे आप इमेजिन करो कि ये कॉकरोच है, ठीक है ना, और ये इसके विंग्स हैं, तो जब हम डिसेक्शन करते हैं तो हम ऊपर की तरफ से करते हैं, ठीक है ना। तो जो हम डायग्राम्स बनाते हैं इनवर्टिब्रेट्स के, वो, अ, उनकी जो राइट होती है वो अपनी राइट होती है, उनकी जो लेफ्ट साइड होती है वो अपनी लेफ्ट साइड होती है। Got it? Because of the position of the animal being dissected. So invertebrates में it's same as, uh, as our position, vertebrates में it's opposite. ठीक है, इसलिए अगर मैं मतलब लेफ्ट राइट का तुम्हें चक्कर कंफ्यूजन रहे तो ये चीज़ अज्यूम करना, ठीक है। वर्टिब्रेट्स में it will be always opposite. Okay, one more thing is there, जब हम बार बार ये वाल्व्स करते हैं ना ऑरिकल्स और वेंट्रिकल्स के बीच में, तो अब आप ये देखो कि ये देखो ये ट्राइकस्पिड वाल्व है ना, यानी कि इसमें क्या है, थ्री जो है फ्लैप्स प्रेजेंट है। बाइकस्पिड में यानी कि ये देखो दो फ्लैप्स प्रेजेंट है, बीच में ये डार्क कलर की जो कैविटी है। और ये आप देखो ये जो है ये भी ट्राइकस्पिड है, या इसको you can say semilunar valve भी बोलते हैं। सेमीलूनर वाल्व का मतलब इस शेप की, तो इस शेप की अगर तीन फ्लैप हैं तो हम उसे ट्राइकस्पिड बोलेंगे, ठीक है। ये, अ, दो चीज़ें मुझे बतानी थी आपको क्लास शुरू होने से पहले। Okay, today will do heart of birds and mammals. कल की क्लासेस, अ, कल की क्लास में हमने फिशेस किया था और रेप्टाइल्स किया था, ठीक है। फिशेस में टू चैम्बर्ड हार्ट था, रेप्टाइल्स में थ्री चैम्बर्ड हार्ट था, और फोर्थ चैम्बर भी जो है बनने वाला था, यानी कल वेंट्रिकल में दिखाया था ना किस तरह से सेप्टम है पर वो कम्प्लीटली डिवाइडेड नहीं था, ठीक है। आज हम करेंगे पहले हार्ट ऑफ बर्ड्स। बर्ड्स का क्या है कि you know कि बर्ड्स में these are the flying vertebrates, ठीक है। फॉर फ्लाइंग वर्टिब्रेट्स हैं तो जो उनकी जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो ज़्यादा है, उन्हें कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन चाहिए, कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ फूड चाहिए, यानी कि उन्हें जो ऑक्सीजन और फूड से रिच जो है ब्लड वो कंटिन्यूसली चाहिए, ठीक है।
इसके लिए जो बर्ड्स के हार्ट में कुछ जो है they have brought out certain changes जिसको हम कहते हैं एडेप्टेशन। तो वो एडेप्टेशंस क्या है बर्ड के हार्ट में, वो ये है कि यहाँ पर जो हार्ट है इट इज़ फोर चैम्बर्ड, यानी कि four complete chambers are there, completely dividing four boxes और chambers of heart are there. दूसरा जो चेंज है वो ये है कि यहाँ पर कंप्लीट डबल सर्कुलेशन है। कंप्लीट डबल सर्कुलेशन का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, क्योंकि पार्टीशन कंप्लीट है ना, ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की जो है मिक्सिंग नहीं होती है और हार्ट से ब्लड जो है दो बार गुजरता है, two times it crosses, that is why we call it as double circulation. And complete double circulation means no mixing of blood is there. ठीक है, तीसरी अडेप्टेशन या, या तीसरी जो चेंज है वो ये है कि जो एक्सेसरी चैम्बर है ना, हमने बताया था ना शुरू में कि एक तो ट्रू चैम्बर होता है और एक्सेसरी चैम्बर। ट्रू चैम्बर तो ऑरिकल और वेंट्रिकल है, और एक्सेसरी चैम्बर क्या थे? साइनस विनोसिस और ट्रंकस आर्टीरियोसिस। तो ये जो एक्सेसरी चैम्बर्स हैं वो जो है एब्सेंट हैं, वो प्रेजेंट नहीं होते बर्ड्स में। ठीक है, okay, now we start with the okay. अगर हार्ट ऑफ पिजन में अगर हम इफ वी स्टार्ट तो here you will find that no accessory chambers are there, there are two auricles. इस तरह से अगर हम देखें कि uh, अगर हम डॉर्सल साइड से देखें ऑरिकल्स में तो we find that auricles are you know ये जो है डॉर्सल साइड से, तो राइट ऑरिकल जो है, तो डॉर्सल साइड से करी हूँ तो उनका डॉर्सल यानी कि हमारा भी डॉर्सल, ये जो है ये राइट ऑरिकल है और ये जो है लेफ्ट ऑरिकल है। ठीक है, और यहाँ पर जो है क्या है, वेंट्रिकल है। तो इस तरह से यहाँ पर बाहर भी जो है इस तरह से ग्रूव्स है जिससे कि हमें क्लियर हो जाता है कि ये थोड़ा सा जस्ट अ मिनट, इस तरह से, और ये जो है वेंट्रिकल है। So it is clear that there are two chambers of auricle and two chambers of ventricle, और राइट ऑरिकल जो है वो कंपैरेटिवली बड़ी है। ठीक है, जैसा कि हमने बताया कि यहाँ पर एक्सेसरी चैम्बर्स नहीं है, यानी कि साइनस विनोसिस जो है वो एब्सेंट है। साइनस विनोसिस की जगह क्या है कि यहाँ पर जो है दो जो है रेदर दो नहीं तीन वेना केवा वो इसी में ओपन होती है, या प्री केवल्स जो हैं वो इसी में ओपन होती हैं। एक तो ये राइट प्री केवल है, एक राइट प्री केवल है, एक लेफ्ट प्री केवल है और एक पोस्ट केवल है, ठीक है ना। अब राइट प्री केवल जो है वो क्या करती है, ब्लड जो है राइट साइड यानी कि शोल्डर से ऊपर जो है, this is right pre caval, this is left pre caval. Left और राइट प्री केवल शोल्डर से ऊपर वाला जितना भी पार्ट है, शोल्डर एंड अबव, हेड से लेकर शोल्डर तक, वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर कर लेकर आती है। ये है सिंगल पोस्ट केवल, ये हार्ट से नीचे वाला जितना भी बॉडी पोर्शन होता है बर्ड्स का, वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कलेक्ट करके कहाँ ला रही होती है, ये लाती है राइट ऑरिकल में, ठीक है। और अब राइट ऑरिकल और ले-, रे-, लेफ्ट ऑरिकल में देयर इज कंप्लीट पार्टीशन। अगर हम इसको, अ, you can say, अ, इसका सेक्शन काट के देखें हम, तो विल फाइंड that okay, ये जो है अगर हम इसको वेंट्रली देखें और सेक्शन काट के देखें, we find कि ये तो, ये देखो, ये तो है राइट ऑरिकल और ये है लेफ्ट ऑरिकल, करेक्ट। और लेफ्ट ऑरिकल और राइट ऑरिकल के बीच में इफ यू सी इस तरह से ये सेप्टम है और इस सेप्टम को बोलते हैं इंटर ऑरिकुलर सेप्टम, ठीक है। अच्छा, पहले क्या था कि, अ, इंटर ऑरिकुलर सेप्टम का जब मैंने तुम्हें बताया, बताया था शुरू में कि यहाँ पर फिशेस में क्या होता है, अ, डिप्टोमी फिशेस में कि इंटर ऑरिकुलर सेप्टम के बीच में एक छेद है जिसको हमने क्या नाम दिया था, अ, फोरामेन ओवेल, ठीक है। अब क्या है कि, अ, फिश रेप्टाइल्स में भी और बर्ड्स में भी ये जो फोरामेन ओवेल यानी कि ये अपर्चर या छेद प्रेजेंट तो नहीं है, पर इसकी जगह यहाँ मतलब इस it is completely blocked, but इसकी जगह एक ये, अ, निशान या यानी कि वेस्टीज है। वेस्टीज का मतलब क्या कि वो, अ, ऑर्गन प्रेजेंट तो है but it is no more functional. तो इस, अ, अ, पोर्शन का फोरामेन ओवेल ने क्या कि foramen ovale means aperture, some pore is there. अब इसको हम इसको नाम दिया हुआ है फॉसा ओवेलिस। तो यहाँ पर समवेयर हेयर यहाँ पर फोसा ओवेलिस प्रेजेंट है, which shows once upon a time it was open, now it has been closed, ठीक है। अगला ये, अ, अग-, अगली नेक्स्ट चीज, अ, next thing which we find in, uh, auricle is, यहाँ पर जो है इसकी जो वॉल्स है वो स्मूथ मसल्स की बनी हुई है, और यहाँ पर अगर if you notice there are muscles of you know low network, इस तरह से लो नेटवर्क की इसकी वॉल्स बनी हुई है, और इस, इन, अ, मसल्स को बोलते हैं मस्क्यूली जस्ट मिनट, इन वॉल्स को बोलते हैं musculi pectinati, in low ridges of muscles को, ठीक है। तो, तो दोनों तरफ प्रेजेंट हैं ये जो मसल्स हैं इस तरह, ये वॉल्स जो हैं इसकी इस तरह से हैं दोनों ही ऑरिकल और वेंट्रिकल, ठीक है। Now this was all about auricle. Now we come to right auricle. अब राइट ऑरिकल में हमने बताया ना कि क्या क्या ओपन हो रहा है, राइट प्री केवल ओपन हो रही है, लेफ्ट प्री केवल ओपन हो रही है और पोस्ट केवल ओपन हो रही है। यानी कि अगर हम या, यहाँ पर इसमें राइट प्री केवल में हम देखें तो here you will find these three, ये तीनों जो है ना, ये जो है ये है राइट प्री केवल, ये है लेफ्ट प्री केवल की ओपनिंग किसके अंदर, राइट ऑरिकल के अंदर। इसके अलावा if you see there is another opening known as Eustachian valve. ये यूस्टेशियन वाल्व किसको मार्क करती है, यूस्टेशियन वाल्व मार्क करती है पोस्ट केवल को। जो पोस्ट केवल है ना, ये सिंगल वाली, ये, ये जो है ये पोस्ट केवल को मार्क करती है, और ये जो है आ, ये राइट प्री, राइट प्री केवल को मार्क करती है और ये लेफ्ट प्री केवल को मार्क करती है। इसके अलावा there is another valve known as valve of Thebesius. Post caval की वेल्व को क्या बोलते हैं, वेल्व ऑफ यूस्टेशियस। और ये जो वेल्व है, there is another valve known as valve of, valve of Thebesius. Valve of valve of Thebesius क्या है, क्या होता है कि हार्ट का जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ना, वो एक साइनस में इकट्ठा होता है, हार्ट का सिर्फ, और उस साइनस को बोलते हैं कोरोनरी साइनस। यानी कि हार्ट का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कोरोनरी साइनस में इकट्ठा हो रहा होता है, और कोरोनरी साइनस जो है राइट ऑरिकल में कहाँ ओपन हो रहा है, वेल्व ऑफ थेबेशियस से, इस वेल्व से ओपन होता है, और ये सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है इस तरह से राइट ऑरिकल में कलेक्ट हो जाता है, ठीक है। Now we come to now, अब उसके बाद क्या होता है, if you see कि ये जो है राइट ऑरिकल जो है नीचे वेंट्रिकल में ओपन हो रही होती है, तो यहाँ पर जब ओपन होती है, यहाँ से I just show you the opening, जैसे ये इस तरह पार्टीशन था, तो अब ये जो ये, ये जो ओपनिंग है इसकी, it is something like this, तो यहाँ पर एक सिंगल इस तरह से एक है ओपनिंग है, फ्लैप लाइक एक सिंगल फ्लैप है, और वहाँ से पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ पर वेंट्रिकल में आता है, ठीक है। ये था right auricle. Now we come to left auricle. अब लेफ्ट ऑरिकल में अगर देखा जाए तो there is only single opening, केवल एक ही ओपनिंग है, और वो ओपनिंग किसकी है, वो ओपनिंग है पल्मोनरी वेन की, ठीक है ना। लेफ्ट ऑरिकल में पल्मोनरी वेन ओपन होती है। This is opening of, यहाँ पर कोई वेल्व नहीं है, केवल एक ओपनिंग है, ओपनिंग ऑफ पल्मोनरी वेन, जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग से लेकर आती है लेफ्ट ऑरिकल में, ठीक है। अब जब ये ओपन होती है यहाँ पर, जैसे ये ओपन हो रही है वैसे ये भी ओपन होती है यहाँ पर वेंट्रिकल में। यहाँ पे जो ओपनिंग है वो है बाइकस्पिड। मैंने अभी तुम्हें देखा था बाइकस्पिड वेल्व कैसी होती है, तो यहाँ पर जो वेल्व है वो यहाँ पर बाइकस्पिड वेल्व है इस तरह से, ठीक है। नाउ, नाउ अभी दोनों ऑरिकल्स जो है वो कवर हो गई है। Now we come to the next chamber, that is ventricle. Ventricle के भी तुम्हें पता है कि इस केस में बर्ड्स ऑनवर्ड्स जो है वेंट्रिकल भी जो है कम्प्लीटली डिवाइडेड है। अगर मैं ड्रॉ करूँ इस तरह से, ये देखो ये वेंट्रिकल है, ठीक है ना, और यहाँ पर जो सेंटर में जो है ये कंप्लीट पार्टीशन है, ठीक है ना। इससे, अ, जो है इसको हम बोलेंगे right ventricle and this is left ventricle, ठीक है। जो ले-, अ, वेंट्रिकल की जो वॉल है वो काफ़ी थिकेंड है as compare to auricles, correct. Now जो, अ, ऑरिकल्स हैं, जस्ट और, और ऑरिकल्स जो है वन थर्ड ऑफ हार्ट बनाती है और वेंट्रिकल जो है टू थर्ड ऑफ हार्ट बनाते हैं। तो ये इतना बड़ा एरिया जो है कवर करती है। यहाँ पर आप देखो first time it is happening in birds, in, uh, you know, birds that complete septum is there. इस सेप्टम को बो-, क्या बोलते हैं? Interventricular septum. कल हमने उसमें देखा था ना, अ, रेप्टाइल्स में वो इनकम्प्लीट था, यहाँ पर complete interventricular septum is there, ठीक है। अब इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर there are, uh, you know, uh, ridges, यहाँ पर जो है पेपिलरी मसल्स हैं जो इसकी, अ, मैं एक बार दूसरे कलर से ड्रॉ करती हूँ। हम्म, वेंट्रिकल की वॉल से इस तरह से जो है लार्ज साइज मसल्स निकल कर आती हैं, अ, और इन मसल्स का नाम है if I से पेपिलरी मसल्स। और ये पेपिलरी मसल्स अगर ये जो है वेल्व के साथ जुड़ी हुई है, मैं थोड़ा सा और बड़ा कर देती हूँ इस तरह से, ये जो पेपिलरी मसल्स हैं if you see they are joint to the valves, और ये इस जॉइंट को जो है हम क्या बोलेंगे, इस जॉइंट को हम बोलेंगे कॉर्डा टेंडिनी।
तो पेपिलरी मसल्स जो है कॉर्डा, पहले कॉर्डा टेंडिनी डायरेक्टली अटैच था वॉल ऑफ वेंट्रिकल पे, यहाँ पे कॉर्डा टेंडिनी जो है पेपिलरी मसल की मदद से जो है वो वेंट्रिकल की वॉल पर जुड़ा हुआ है। ठीक है, दोनों ही तरफ, same here also in in यहाँ भी। ठीक है, पर यहाँ पर जो है ये if you see single flap valve के साथ अटैच्ड है और वहाँ पर जो है बाइकस्पिड वैल्व इस तरह से ये अटैच्ड होते हैं। ठीक है, अब क्या है, ये जो वेंट्रिकल है, ये जो दो, ये वेंट्रिकल जब ये ओपन कहाँ से होते हैं, नीचे से तो मैंने देखा था क्लोज, ये ओपन भी एंटीरियर एंड से होते हैं, यानी कि ये दोनों वेंट्रिकल्स बाहर जो है ओपन वेंट्रिकल एंड से होते हैं, इस तरफ के एंड से होते हैं। ठीक है ना, तो if you see कि जो राइट वेंट्रिकल है, this is right ventricle, तो राइट वेंट्रिकल से एन आर्च कम्स आउट और ठीक है, राइट वेंट्रिकल से एक आर्च निकल के आता है इस तरह से। ठीक है, और इस आर्च को कहते हैं पल्मोनरी आर्च। एक मिनट, ठीक है, इस आर्च को बोलते हैं पल्मोनरी आर्च। ये एक तरह से ट्रंकस आर्टेरियोसस का मॉडिफाइड फॉर्म है और यहाँ पर भी you know tricuspid valves present है यहाँ पर। इसी तरह लेफ्ट ऑरिकल के एंटीरियर एंड से इसी तरह एक और ब्लड वेसल निकल कर आता है जिसको हम कहते हैं राइट सिस्टमिक आर्च। वो जो है इस तरह से, क्योंकि वो राइट साइड जाता है इसलिए इसको हम राइट सिस्टम, ये इस तरह राइट साइड अराइज तो लेफ्ट साइड से हो रहा है बट वो टर्न करके राइट साइड चला जाता है, तो इसको बोलते हैं राइट सिस्टमिक आर्च। ठीक है, राइट सिस्टमिक आर्च कहाँ जा रहा है? राइट सिस्टमिक आर्च पूरी बॉडी को ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करने जा रहा है। और पल्मोनरी आर्च कहाँ जा रहा है? पल्मोनरी आर्च लंग्स में जा रहा है ऑक्सीजनेशन के लिए। ठीक है, I hope तुम्हें समझ में आ गया, एक हो गया होगा। एक बार मैं तुम्हें फिर से जो है जो डायग्राम जिसे ड्रॉ किया, ये देखो आप, ये पिजन का डायग्राम है, ये आप इसमें देखो ये दोनों चैम्बर्स हैं, ये जो है लेफ्ट ऑरिकल है, सॉरी ये राइट ऑरिकल है, ये लेफ्ट ऑरिकल है, ये राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये सेप्टम है, ठीक है ना, ये वेल्व्स हैं, ठीक है, ये पल्मोनरी आर्च है, ये सिस्टमिक आर्च है। यहाँ पर आप देखो ये पेपिलरी मसल्स हैं जो हाँ पीछे दिखाया था, ये कॉर्डा टेंडिनी है, ये देखो बाइकस्पिड वाल्व है, ये सिंगल फ्लैप है, ठीक है। ये जो है रेडीमेड डायग्राम है, वो आज मैंने तुम्हें ड्रॉ करते हुए बोलते हुए दिखाया ताकि तुम्हें पिक्चर जो है क्लियर हो जाए। ये तुम्हारी बुक में जो है इस तरह का डायग्राम अवेलेबल है। I hope it is clear to you, ठीक है। Now we come to heart of mammals. ये तो था बर्ड्स में। नाउ अब MAMMALS के हार्ट में क्या है? MAMMALS का जो हार्ट है वो सबसे कॉम्प्लेक्स हार्ट है, ठीक है ना। और हालाँकि इस बेसिकली रिजेंबल करता है, तो अभी तुम देखोगे कि काफ़ी चीज़ें इसकी बर्ड्स के साथ मिलती हैं और थोड़ा बहुत जो है डिफरेंस है वो तुम्हें you will come to note. तो बेसिक फीचर्स क्या है MAMMALS के? अगेन फोर चैम्बर्ड हार्ट है MAMMALS में, ठीक है ना, यानी कि दो ऑरिकल हैं और दो वेंट्रिकल है, ठीक है। यहाँ पर भी कंप्लीट डबल सर्कुलेशन है, यानी कि मिक्सिंग ऑफ ब्लड नहीं हो रहा और ब्लड जो है हार्ट से दो बार पास होता है, ठीक है। जैसे कि अभी हमने देखा था वहाँ पे कोरोनरी साइनस था, यहाँ पर भी there is coronary sinus जो कि हार्ट का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो कैरी करता है हार्ट मसल से, कोरोनरी साइनस, ठीक है। फिर जैसे कि वहाँ पर प्रेजेंट था, यहाँ पर भी वेल्व ऑफ यूस्टेशियस है। वेल्व ऑफ यूस्टेशियस किसकी होती है? पोस्ट केवल की होती है, पोस्ट केवल वेन ओपन होती है। और वेल्व ऑफ थेबेशियस है, वेल्व ऑफ थेबेशियस क्या करती है? कोरोनरी साइनस जो है ओपन होता है वेल्व ऑफ थेबेशियस से राइट ऑरिकल में, ठीक है। फिर जैसे वहाँ पे इंटर ऑरिकुलर सेप्टा में फॉसा ओवेलिस दिखाया था ना, तो यहाँ पर भी फोसा ओवेलिस है, ये सेप्टम है, यहाँ पर एक इस तरह से, if you see earlier it was like this, now it has been filled up like this, यानी कि एक वेस्टीज है। वेस्टीज का मतलब क्या होता है कि एक मतलब ये ऑर्गन का भी फंक्शनल रहा होगा, it is no more functional now, so vestige of foramen of ovale is there and that foramen of ovale is now called as fossa ovalis, ठीक है। फिर ऑरिकुलर, वहाँ पर मैंने देखा था ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में एक जस्ट, अ, अ, उसमें, अ, बर्ड्स में ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में एक सिंगल फ्लैप था ना ओपनिंग के लिए, यहाँ पर जो है एक सिंगल फ्लैप ना होकर यहाँ पर you will find that bicuspid valve is, uh, tricuspid valve is there.
Left tricuspid valve is there, कहाँ पर के बीच में, राइट ऑरिकल और राइट वेंट्रिकल के बीच में, ठीक है। और लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में क्या है, बाइकस्पिड, जैसा कि बर्ड्स में भी था, और ये बर्ड्स में नहीं था, ये केवल MAMMALS में ही होता है, ठीक है। दूसरा अगेन वही जो वेंट्रिकल की वॉल है वहाँ पर कॉलमनी कार्नी है, कॉलमनी कार्नी जो है स्मॉल जो एलिवेशन से है वेंट्रिकल वॉल के, वेंट्रिकल वॉल में पैपिलरी मसल्स भी है, ठीक है। अगेन जैसे कोनस आर्टीरियोसिस, अभी मैंने तुम्हें दिखाया था ना, यहाँ पर जो कोनस आर्टीरियोसिस ने क्या फॉर्म ले लिया, कोनस आर्टीरियोसिस जो है अब पल्मोनरी आर्च और राइट सिस्टमिक आर्च में कन्वर्ट हो गया। कोनस आर्टेरियोसिस दिखाया था ना कल, कोनस आर्टेरियोसिस वहाँ पर ऐसा था, यहाँ पर कोनस आर्टेरियोसिस ऐसा है। तो MAMMALS में, हालाँकि मैं तुम्हें डायग्राम में दिखाऊँगी, MAMMALS में जो कोनस आर्टीरियोसिस है वो जो है that is again जो दो ब्लड दो मेजर वेसल्स में कन्वर्ट हो गया है। एक तो पल्मोनरी आर्च, जैसे वहाँ पर, वहाँ पर भी था पल्मोनरी आर्च, वहाँ पर जैसे राइट सिस्टमिक आर्च था, यहाँ पर राइट सिस्टमिक आर्च की जगह क्या है, लेफ्ट सिस्टमिक आर्च, ठीक है। ये डिफरेंस है। एक दूसरा डिफरेंस क्या, एक आर्टरी है सेप्टल आर्टरी, और ये सेप्टल आर्टरी किसको ब्लड सप्लाई करती है, ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, दोनों वेंट्रिकल्स के बीच में जो सेप्टम है ना, उसको जो है ब्लड सप्लाई करती है, ठीक है। तो ये हमने कुछ सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस बताए, ठीक है। अब, अब हम देख स्ट्रक, बेसिक स्ट्रक्चर देखते हैं कि, अ, मैम-, मैमेलियन हार्ट का क्या है। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो there is you know two, here again there are two auricles, this is left auricle and this is right auricle. Left auricle थोड़ी सी हमेशा बड़ी होती है as compare to right auricle, ठीक है। This is right auricle and this is left auricle. इनके बीच में भी क्या है, there is fossa ovalis. बताया, बताया था ना फॉसा ओवेलिस क्या है, ये, ये थर्ड, थर्ड बार डिस्कस होगा इसलिए उसको बोलने की जरूरत नहीं। यहाँ पर बीच में एक फॉसा ओवेलिस है और जो आ-, ये जो वॉल है ऑरिकल की, वहाँ ये जो है इस तरह से low you know network of muscles है, जिसको हमने मस्क्यूली पैक्टिनिटी भी बोला है।
ठीक है, इस तरह से इस राइट ऑरिकल की तरफ भी मस्कुली पैक्टिनिटी है। अब ये राइट ऑरिकल जो है ब्लड जो है रिसीव कर रही है, दो तो क्या थी, प्री केवल थी, ठीक है ना, ये राइट प्री केवल की ओपनिंग है और ये जो है लेफ्ट प्री केवल की ओपनिंग है। ठीक है, वैसे ही यहाँ पर एक सिंगल पोस्ट केवल की ओपनिंग है जिसको हमने नाम दिया था वेल्व ऑफ यूस्टेशियस, वहाँ पर भी कराया था ना बर्ड्स में भी। और इसी तरह से एक और ओपनिंग है वेल्व ऑफ थेबेशियस, जो कि कोरोनरी साइनस जो है वो यहाँ से ओपन होता है। ठीक है, अब क्या है कि ये जो ऑरिकल है यहाँ पर जो है नीचे जो है if you see there is thick walled large ventricle like this. ठीक है, यहाँ पर जो है there is an opening, और वो जो ओपनिंग है वो यहाँ पर जो है ट्राइकस्पिड ओपनिंग है। अब ट्राइकस्पिड ओपनिंग का मतलब क्या है कि अगर हम ट्राइकस्पिड ओपनिंग देखेंगे और सेक्शन लेंगे तो वो इस तरह से दिखाई देगी, ट्राइकस्पिड ओपनिंग वेल्व इस तरह से दिखाई देती है। ठीक है, so here you will see that there is opening something like this, और उस वेल्व से जो है राइट ऑरिकल से ये राइट वेंट्रिकल जो है के कांटेक्ट में आती है। ठीक है, बस ये, ये याद रखो, यहाँ पर जो वेल्व है वो ट्राइकस्पिड है और लेफ्ट ऑरिकल से जब राइट वेंट्रिकल में ओपन होते हैं वो बाइकस्पिड है। बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड का डिफरेंस मैंने तुम्हें बताया ही था। ठीक है, अब, अब now what happens is that यहाँ पर लेफ्ट ऑरिकल में there is a single opening, और वो जो ओपनिंग है लेफ्ट ऑरिकल में वो है एक कॉमन पल्मोनरी ओपनिंग। हमने इसको कॉमन पल्मोनरी ओपनिंग का नाम क्यों दिया है? क्योंकि MAMMALS में क्या होता है कि दो पल्मोनरी वेन होती हैं, left pulmonary vein and right pulmonary vein. वो दोनों वेन्स जो है फ्यूज होके left pulmonary vein left wing को, लेफ्ट लंग को जाती है, right pulmonary vein right lung को जाती है ऑक्सीजनेशन, वो ओपन होके कॉमन पल्मोनरी वेन बनाते हैं और वो यहाँ पर इस तरह से लेफ्ट ऑरिकल में ओपन होती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके। ठीक है, और लेफ्ट ऑफ ये जो लेफ्ट ऑरिकल की वॉल है ना, ये कंपैरेटिवली इससे थोड़ी ज़्यादा राइट ऑरिकल से थिक होती है, थोड़ी सी slightly it is thicker than the right auricle in case of mammalian heart. ठीक है, now we come to ventricle. There are two ventricles, left ventricle and right ventricle. यहाँ भी अगेन if you see इनकी जो वॉल्स है वो काफ़ी थिकेंड है कंपैरेटिवली, और इन रिजेस को क्या बोलते हैं, इन रिजेस को बोलते हैं कॉलमना columnae carneae, ठीक है। और from here arises certain muscular structures जिसको हमने बताया था, वहाँ पर भी बोला था, इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं हम पैपिलरी मसल्स। अच्छा, one thing I forgot to tell you कि यहाँ पर भी एक बाइकस्पिड वाल्व के थ्रू जो है लेफ्ट ऑरिकल जो है वो इस तरह से लेफ्ट वेंट्रिकल में ओपन करती है, ठीक है। अब if you see ये जो वाल्व्स हैं, ये valves these are held in position, इस तरह से इस पोजीशन में हेल्ड कौन करता है, papillary muscles join with chordae tendineae. यहाँ पर ये इस तरह से if you see these are the chordae tendineae which are pulling the valve downward, making the flow only one way. तो this is chordae tendineae, ठीक है। अब क्या है, वेंट्रिकल्स, दोनों वेंट्रिकल्स जो एंटीरियर साइड यानी कि यहाँ की तरफ ओपन होते हैं, ये राइट वेंट्रिकल की ओपनिंग है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल की ओपनिंग है टू आउटसाइड, ठीक है। अब राइट वेंट्रिकल से if you see opens out pulmonary arch, ठीक है। अब यहाँ से there open out pulmonary arch and this is, if you see this pulmonary arch, if you see it is common pulmonary arch. Later on ये जो है डिवाइड करता है right pulmonary artery and left pulmonary artery में, और ये जाके लंग्स में ऑक्सीजनेशन के लिए जाता है। तो दिस इज पल्मोनरी आर्च, ठीक है। अब लेफ्ट वेंट्रिकल से if you see there open opens out, I'll just choose different color. Okay, अब लेफ्ट वेंट्रिकल से open out you know uh, a large vessel known as aortic arch, ठीक है। और uh, you can say that uh, this is pulmonary arch and uh, the another if you see uh, systemic arch. If you see there opens systemic arch from this side and later on it moves and con-, uh, bend on this side. That is why it is known as, uh, left, uh, systemic arch.
वहाँ पर राइट सिस्टमिक आर्च थे, इसको हम कहेंगे लेफ्ट सिस्टमिक आर्च। ये जाता है, इसको क्रॉस करके फिर से इसी तरफ बेंड कर जाता है, ठीक है। सो एक बार मैं तुम्हें इसकी पिक्चर दिखाती हूँ, ये देखो, कैन you see, ये जो है एक ये ऑरिकल है, this is left auricle, these are two, two ventricles. अब आप देखो कि जो लेफ्ट वेंट्रिकल से जो है पल्मोनरी आर्टरी ओपन हो रही है या पल्मोनरी आर्च ओपन हो रहा है, और राइट वेंट्रिकल से सिस्टमिक आर्च ओपन हो रही है, और ये यहाँ ओरिजिन यहाँ से कर रही है, फिर से बेंड होके वो लेफ्ट सिस्टमिक आर्च बना रही है, करेक्ट। ये देखो वेल्व्स देखो, ये वेल्व देखो, यहाँ पर वेल्व देखो, very well shown in these diagrams, right. इसके अलावा there is one more, you know, here in mammalian there septal artery. Septal artery जो है इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम को सप्लाई करती है, uh, uh, blood. Okay, then, uh, if you see there is a, uh, term they have used, coronary circulation in mammalian heart. Coronary circulation क्या होता है कि कोरोनर हार्ट को जो है कौन सप्लाई करता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, हार्ट को जो है कोरोनरी आर्टरीज सप्लाई करती हैं। हार्ट की वॉल को या हार्ट की मसल्स को कोरोनरी आर्टरीज सप्लाई करती हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। और जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कौन कैरी करता है, वो कलेक्ट होता है साइनस, और साइनस से वो फिर से किस में जाएगा, it will come back to heart by right auricle. कहाँ से, वेल्व ऑफ थेबेशियस से, वेल्व ऑफ थेबेशियस, ठीक है। तो इस तरह आप देखो, अ, जो है, अ, ये जो कोरोनरी आर्टरीज और, अ, अ, कोरोनरी साइनस के बीच में जो एक्सचेंज हो रहा है ना, इस सर्कुलेशन ऑफ ब्लड को कहते हैं coronary circulation, correct. I hope it is clear to you. मैं आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अभी इमीडिएटली आफ्टर the class मैं ये डायग्राम्स जो कि ऑलरेडी, अ, जो मैंने तुम्हें एक्सप्लेनेशन के टाइम नहीं दिखाए, आज मैंने डायग्राम ड्रॉ करते करते दिखाए, ये वाले डायग्राम्स जो है मैं अभी इमीडिएटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। Okay, thank you very much, that's all.